नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि जो रनो टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, जो रनो टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और जो रनो टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्स हो सकते ह और यह भी डिस्कस करेंगे कि जो रनो टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, जो रनो एक ब्रैंड नेम है, जो रनो टैबलेट के अंदर दो एंटिबायोटिक दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, जो रनो टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजि जोग मुख्य रूप से पेट की आतों में इंफेक्शन होने पर और डाइरिया होने पर यानि दस्थ होने पर जो रनो टैबलेट का उप्योग किया जाता है, जो रनो टैबलेट पेट के इंफेक्शन को खत्म करके डाइरिया की समस्या को ठीक करती है, इसके अलावा फेफ इन्फेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इन्फेक्शन होने पर भी डॉक्टर जोरन और टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स है जिनमें आपका डॉक्टर जोरन और टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। साइड इफेक्श की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में जोरन और टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्श नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में जोरन और टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्श हो सकते हैं। जोरन और टैबलेट की खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है। पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर जोरन और टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। जोरन और टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की जोरन और टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। डाइबिटीज होने पर जोरन और टैबलेट को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है, क्योंकि जोरन और टैबलेट ब्लड शुगर के लेवल को कम कर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए। और एंटीबायोटिक रेजिस्टिंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी। और जोरन और टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है। इसलिए आपको जोरनो टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। ट्रेग्मेंट महिलाओं के लिए जोरनो टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। अभी इसके बारे में परियाप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि जोरनो टैबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादा तर डॉक्तर स्तनपान करा रही महिलाओं को जोरनो टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका जोरन और टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.